है और मोट्र डिटर्माइन एक्क्यूर्ण रेस्टेंस बीटून एंड अब ए और बी करा स्पॉंड हमको एक्क्यूर्न रिच्टेंस डिटर्माइन करना बहुत सिंपल सा है सबसे पहले दिवा में क्या आता है हमने क्या बता है ले जो कुछ भी ने सुझ जाए सिरीस पहले अब कुछ लोगों को लग रहा हो गार, सर ये दोनों तो series में है, ये दोनों series में है चलो, अगर आपको लग रहा है तो कर लेते हैं एक बार, नहीं ये हो गया 2 R, और ये भी हो गया, आपका 2 R, तो बچा कुण सा? 1 R बचा ठीक है तो यह हो गया यहां पर तो यह हो गया आपको कट हो लाइक दिस में करस्पॉंणिंग फिर यह हो गया आपका यहां पर कोई दिक्कत नहीं ठीक है और यह हो गया आपका यहां पर यह भी पॉइंट हो गया यह अप फोड़ा सा और इजी लग रहा है आप क्या करेंगे सर बढ़ा complicated हो गया यह तो कुछ लों को दिमाग में आया अब तो कुछ नहीं दिखे रहा है तो हमने एक सी बताई थी कि अब यह देखो अगर यह point A है तो यह point B क्या होगा A यह भी A क्यों क्यों कि इनके बिच कोई voltage ड्रॉप नहीं होगा तो यह junction और इस junction का potential क्या होगा सेम तो आप ऐसे दिखा सकते हो यह यह जब यह हो गया तो यह भी A हो गया और यह यह भी A हो गया नहीं सबके सब A होगा है हमको determine क्या करना है equivalent resistance between A और B तो बचा कौन हमको determine करना है A और B corresponding resistance तो यह देखो जो सेम potential पे तो no current flow यह भी दो दो सेम equivalent resistance क्या कि सिर्फ R सिर्फ R सिर्फ R नहीं यह जो equivalent resistance होगा that is R of A B इस इक्वर 2 सिर्फर कुछ कुछ कुछने की तो नहीं है नहीं क्लियर है कि नहीं नहीं तो ऐसे देख सकते थे यह यह भी A यह भी A तो मतलब अच्छली होता क्या है जो current है ऐसे जाएगी ऐसे शॉट सर्कृट पाथ है तो वह में से शॉट सर्कृट पाथ पीफर करेगी फिर इसका इधर जाएगी तो इन सब में कोई कोई current नहीं जाएगी ठीक है clear है कि नहीं बहुत simple सा है मतलब current ऐसे आएगी ऐसे जाएगी ऐसे ऐसे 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 और बना लो इसको है कि अगा कि अगा कि अगा कि ठाकेल झाल मा पाथ जाएगी पूसल्गण